नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक और नए लाइव सेशन में। कैसे हैं आप? एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, जय श्री राम, राधे राधे। और आइए चर्चा करते हैं आज के सेशन से। rajasthan REET लेवल द्वितीय मुख्य परीक्षा SST से तैयारी करने वाले बच्चों के लिए SST का पहला टॉपिक प्राचीन भारत की सभ्यता एवं संस्कृति, और उसमें पहला टॉपिक आता है सिंधु घाटी सभ्यता। आज इसी की चर्चा जो है वो करने वाले हैं। तो आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। कैसे हैं आप सभी? प्रिया यादव जी स्वागत आपका, रौनक स्वागत आपका, अनन्या ढानी के छोरा, मनदीप स्वागत आपका, कैसे हैं? नारायण स्वागत आपका, कैसे हैं आप? पूजा जी स्वागत आपका, विश्वास कैसे हैं आप? दयाली कुमारी एंड शंकर जी स्वागत आपका, पूनम जहांगीर, आर के मीना, राजेश कुमार, रीमा जी स्वागत आपका, रीना रीना जी स्वागत आपका, कैसे हैं आप? सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। और आइए करते हैं शुरुआत आज के सेशन की। तो आज चर्चा करेंगे हम यहाँ पर, हाँ कक्षा सात नहीं छः करो यहाँ पर, ये मेरे से गलती से लिखा गया सात, छः ही करना है, छः का ही है ये, कक्षा छः का, कक्षा छः का अपने को जो है वो चैप्टर नंबर तीन, चार, पाँच पढ़ना है, जिसमें आज तीन नंबर चैप्टर आज हम पढ़ेंगे, चार और पाँच कल पढ़ेंगे। और इन इस तीन चैप्टरों से अपने दो यूनिट पूरे हो जाएंगे, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता और बौद्ध धर्म, जैन धर्म और सम्राट अशोक। सम्राट अशोक तक का अपना जो है वो तीन दिन में अपना पूरा हो जाएगा, यानी दो दिन में पूरा हो जाएगा, कल और आज में। तो चलिए करते हैं आज के सेशन की शुरुआत। अगर आप चाहते हो एनसीईआरटी से पढ़ना तभी ये सेशन आपके लिए है। अगर आप चाहते हो कि नहीं हमें तो एनसीईआरटी से नहीं पढ़ना है तो आपके लिए ये सेशन नहीं है, ठीक है। सतीश जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत। अब देखिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। फूलचंद जी, मनीषा, संदीप और बाकी सबका भी बहुत बहुत स्वागत। प्रियंका, प्रमोद पुनिया, आप सबका भी बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन।
बिल्कुल जो आपको लिखाया हुआ है संडे वाला सेशन देख लीजिएगा, वही चैप्टर आपको यहाँ पर हम करवा रहे हैं। ये क्लास सिक्स है और सिक्स के अंदर पहले हम तीन नंबर चैप्टर से शुरुआत कर रहे हैं और सब कुछ आपको बताया है कि आपको कौन कौन से यूनिट के कौन कौन से कौन कौन से चैप्टर की कौन कौन सी जो है कौन कौन सी क्लास के, सॉरी कौन कौन सी क्लास के कौन कौन से चैप्टर जो है वो पढ़ने हैं, ये सब आपको लिखाया हुआ है। और सिंधु घाटी सभ्यता के लिए आपको तीन चार पाँच छः सात यानी तीन से लेकर सात तक चैप्टर पढ़ने हैं NCERT क्लास सिक्स के। और इसी क्रम में आज जो है वो तीन नंबर चैप्टर अपन जो है डिस्कस कर रहे हैं। और जैसे ही आप सात तक चैप्टर करेंगे तो लगभग तीन दिन लगेंगे। तीन दिन में ये सारे के सारे चैप्टर करवा के इनके वन लाइनर क्वेश्चन भी आपको करवा दूंगा और आपकी दो यूनिट इससे जो है वो पूरी हो जाएगी। ठीक है, तो आइए करते हैं शुरुआत आज के सेशन की। प्राचीन भारत की सभ्यता एवं संस्कृति, और सबसे पहले बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता की। पहले तो मैंने सोचा था कि सीधे ही आपको वन लाइनर क्वेश्चन करवा देता हूं इन दोनों यूनिटों के, लेकिन फिर ये सोचा कि नहीं, पहले डिटेल पढ़ते हैं फिर वन लाइनर क्वेश्चन करेंगे। सुशीला जी स्वागत आपका, राम राम। बार बार कमेंट करने की आवश्यकता नहीं होती है, एक बार आप राम नाम लिख दिया तो बस बहुत है। ठीक है, ठीक है। आज तीन बजे वाली क्लास नहीं हुई, थोड़ा सा और काम लग गया था, इसलिए तीन बजे वाली क्लास जो है आज नहीं हो पाई। तो चलिए करते हैं शुरुआत। ये सारे सेशन के पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए, प्लस हमारे बाकी जो सेशन है उनकी भी पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए आप जो है ये टेलीग्राम चैनल है इनको ज्वाइन कर सकते हैं। चाहे तो आप govind डबल जीरो ये वाला कोड स्कैन करके ज्वाइन कर ले, या फिर रीट नगर आप ज्वाइन कर ले, कोई भी एक टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे, इसके बाद आप हमारे परिवार के सदस्य बन जाएंगे। तो आइए करते हैं शुरुआत। चैप्टर आपका हमारा अतीत क्लास सिक्स का है और इसमें आपको कितने चैप्टर पढ़ने हैं, आपकी दो यूनिट के लिए आपको ये चैप्टर पढ़ने हैं। तीसरा चैप्टर आरंभिक नगर, चौथा चैप्टर क्या कहती है किताबें और कब्रें, राज्य राजा एवं प्राचीन गणराज्य, नए प्रश्न नए विचार, अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध जीते। तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ये पांच चैप्टर पढ़ने हैं। जैसे ही पांच चैप्टर आप पढ़ेंगे, मैं पढ़ा रहा हूं आपको, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इन सारे चैप्टर के वन लाइनर भी करवाऊंगा, डिटेल भी करवाऊंगा, ठीक है। बस आप क्लास में आइए और जिन बच्चों को एक दो दिन पहले ब्लॉक किया था आज उनको अनब्लॉक भी कर दिया है, तो आपसे निवेदन है कि प्लीज ये समय है अपने आप को साबित करने का, ये समय है अपने आप को बदलने का, ये समय है कुछ बेहतर करने का। तो मुझे पता है कि मानव स्वभाव है, ये जो है वो थोड़ा सा बातों में ज्यादा ध्यान रखता है, दूसरों के प्रति आकर्षण ज्यादा होता है। इन सब बातों को मैं एक्सेप्ट करता हूं, आपकी कोई गलती नहीं है, ये बात भी मैं मानता हूं, लेकिन फिर भी अपने मन को थोड़ा सा नियंत्रण में रखते हुए टॉपिक पे चर्चा करें, टॉपिक पे ध्यान दें, क्योंकि ये तीन महीने अगर अच्छे से ध्यान दिया तो आगे के तीस साल, चालीस साल, पचास साल जब तक जिंदा रहोगे ना, आराम से बातें कर पाओगे। लेकिन इन तीन चार महीनों में दिक्कतें आएगी, अगर नहीं पढ़े अगर, तो फिर आपको आपको पता ही है क्या होना है, फिर भटकना पड़ेगा। तो आप अपनी किस्मत को अगर चाहते हैं, अपने भविष्य को बदला बदलना चाहते हैं, तो किस्मत पर भरोसा न करके अपनी मेहनत पर भरोसा करो और फालतू बातों को एक बार छोड़ दो, ठीक है। अब करते हैं शुरुआत आज के सेशन की। पहला तीसरा चैप्टर है आरंभिक नगर। इस चैप्टर में हम सिंधु घाटी सभ्यता की चर्चा जो है वो करने वाले हैं। ये कुछ स्थल है जो कि सिंधु घाटी से भी जुड़े हुए हैं, और जैसे इधर मेहरगढ़ है, चिरांद है, ऊपर बुर्ज होम है, इधर भीमबेटका है, है ना, महागढ़ा है, काली कॉल्डी हवा है, है ना, एंड यहाँ जो है वो आपको नहीं दिख रहा होगा शायद, इमाम गांव, ये सब आपको पीडीएफ में मिलेगा तो आपको अच्छे से जो है वो दिख जाएगा, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। अब देखो, सबसे पहले ये स्लाइड है, यहां से क्वेश्चन पूछे जाने की बहुत ज्यादा संभावना है। क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किस प्रकार का क्वेश्चन बन सकता है? क्वेश्चन ये बन सकता है आपसे कि कोल्डी हवा जो है वो भारत के किस स्थान से संबंध रखता है, यानी ये कहां पर स्थित है कोल्डी हवा नामक स्थान। तो आपको पता होना चाहिए कि ये कोल्डी हवा नामक स्थान जो है सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित एक नगर है जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है और यहां से हमें चावल के साक्ष्य मिले हैं। सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता से पहला क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। हालांकि इससे पहले भी और चर्चा करेंगे क्वेश्चनों की, लेकिन जो आपकी एनसीईआरटी में जो टॉप मोस्ट क्वेश्चन है वो ये है आपके कोल्डी हवा। एक क्वेश्चन पूछा जाता है किसी ना किसी स्थान से संबंधित, किसी ना किसी नगर से संबंधित, तो वो क्वेश्चन आपका यहां से कवर हो जाएगा। तो कोल्डी हवा जो है वो उत्तर प्रदेश में है, चावल के साक्ष्य मिले हैं। कुफक्रोल आधुनिक कश्मीर जो है, इस कश्मीर को पहले क्या कहा जाता था? कुफक्रोल कहा जाता था, और यहां से गेहूं एवं गेहूं एवं दलहन के साक्ष्य मिले हैं, गेहूं और दलहन के साक्ष्य यहां से मिले हैं। इसके बाद आता है आपका बुर्ज होम, यह भी आधुनिक कश्मीर में ही स्थित है बुर्ज होम, और यहां से हमें गर्तवास के साक्ष्य मिले हैं। गर्तवास क्या होता है? गड्ढे में बने घर।
क्वेश्चन पूछा जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता में गर्तवास के साक्ष्य कहां से मिले हैं? गर्तवास के साक्ष्य हमें जो है वो मिले हैं कहां से? गर्तवास के साक्ष्य मिले हैं बुर्ज होम से। और बुर्ज होम कहां है? कश्मीर में है। और गर्तवास क्या होता है? गर्त यानी नीचे खड्डा खोद कर रहना। सिंधु घाटी के लोग जो यहां बुर्जवास में रहते थे, बुर्ज होम में जो रहते थे, वो क्या करते थे कि विकट परिस्थितियों से बचने के लिए जमीन के अंदर सुरंग जैसा गड्ढा बना लेते थे और उसी के अंदर जो है वो निवास करते थे। इसके बाद देखिएगा, महागढ़ नामक स्थान है एक, ये भी सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ा हुआ है। यह है आपका उत्तर प्रदेश में। यहां से चावल, मवेशी, मवेशी कौन होते हैं? जो पशु होते हैं, दूध देने वाले, है ना, पालतू पशु। तो एक तो चावल के साक्ष्य मिले हैं, एक मवेशी के खुरों के निशान मिले हैं। खुर क्या होते हैं? गाय के, भैंस के जो पैर होते हैं वो खुर कहलाते हैं। पैर का जो नीचे वाला भाग, जैसे अपन अपने पैर के नीचे वाले भाग को क्या कहते हैं? पंजा कहते हैं, है ना, पग चिन्ह। इसी प्रकार पशुओं के जो खुर होते हैं उसके निशान मिले हैं। तो क्वेश्चन कितना प्यारा बनता है यहां से, क्वेश्चन कितना प्यारा बनता है यहां से कि सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थान से मवेशियों के खुरों के अवशेष मिले हैं या मवेशियों के खुरों के निशान मिले हैं। आपको पता होना चाहिए कि ये मिले हैं आपके महागढ़ उत्तर प्रदेश से। इसके बाद चिरांद नामक स्थान है, एक सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित चिरांद नामक पुरातात्विक स्थल भारत के किस राज्य से संबंधित है? कहां स्थित है? बिहार के अंदर चिरांद नामक स्थान है और इस चिरांद नामक स्थान पर हरे चने, जौ, भैंस और बैल के अवशेष प्राप्त हुए हैं। कितना प्यारा क्वेश्चन यहां से बनता है कि हरे चने के साक्ष्य। अब कहोगे गुरुजी इतना साल पहला को चीनो मिलियो है तो ओ किया पतो चलेगो कि हरे है गो सुकिड़ो है। हरा चना और सूखा हुआ चना अंतर होता है और बाकी बहुत सारे पुरातात्विक जो साक्ष्य हैं उन पे केमिकल के द्वारा, कार्बन डेटिंग पद्धति के द्वारा और अलग अलग पद्धतियों से उनका अध्ययन किया जाता है, जिससे उस साक्ष्य के बारे में और ज्यादा बेहतर तरीके से जाना जाता है।
इसके बाद हल्लूर नामक स्थान है कर्नाटका में। कहां स्थित है? हरलूर, हरलूर नामक स्थान है कर्नाटक के अंदर। ये देखो, ये रहा हल्लूर नामक स्थान है कर्नाटक में। इस स्थान से ज्वार बाजरा के अवशेष मिले हैं। हालांकि बाजरा सबसे ज्यादा राजस्थान में होता है, लेकिन सिंधु घाटी के अंदर जो है चर्चा करते हैं तो हल्लूर नामक स्थान से जो है वो बाजरे के अवशेष मिले हैं, ज्वार बाजरे के अवशेष मिले हैं। इसके बाद पेयमपल्ली नामक स्थान है आंध्र प्रदेश में, ये रहा पेयमपल्ली, नवपाषाण काल के पूरा स्थल है ये। और इस पेयमपल्ली आंध्र प्रदेश से काले चने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। काला चना, जो काला चना आप अपने घर पे रखते हैं ना, खेत में काला चना होता है। अभी अभी हमारे जो किसान भाई है वो खेत में चना बोएंगे, काला चना ही बोएंगे वो, ठीक है। तो काले चने के अवशेष यहां से प्राप्त हुए हैं। इसके बाद ब्रह्मगिरी नामक स्थान है कर्नाटक में, ये रहा ब्रह्मगिरी नामक स्थान है कर्नाटक में। यह स्थान महापाषाण कालीन पुरास्थल है। आदि चल, चनलूर नामक स्थान है केरल के अंदर, आदि चन, चनलूर, ये रहा। इस स्थान से जो है वो महापाषाण कालीन पुरास्थल के अवशेष मिले हैं। इनाम गांव है महाराष्ट्र के अंदर, ये रहा इनाम, इनाम गांव, यहां से आरंभिक गांव के साक्ष्य मिले हैं। इसके बाद पाटेन, पाटेन नामक, सॉरी पाटने, पाटने नामक स्थान है महाराष्ट्र में। कहां गया पाटने? यहीं पर था। पाटने नामक स्थान है, कहां पर है ये? ये भी महाराष्ट्र में है। और यहां से जो है हमें शुतुरमुर्ग के अंडे मिले हैं जो कि पूरा पाषाण कालीन है। सिंधु घाटी सभ्यता, या फिर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि किस स्थान से शुतुरमुर्ग के अंडे प्राप्त हुए हैं, तो आप कहोगे पाटने गांव महाराष्ट्र से जो है वो शुतुरमुर्ग के अंडे प्राप्त हुए हैं। एक बात याद रख लेना, हो सकता है कि कुछ बच्चों को ऐसा लगे कि गुरुजी एनसीईआरटी में क्या फायदो है, गाइड पढ़ने ही ज्यादा फायदो है, या फिर गाइड में ज्यादा चीजें विस्तृत देड़ी हुए एनसीईआरटी में तो की कौन देड़ा। लेकिन जो बच्चे यूपीएससी की तैयारी करते हैं उन बच्चों को भी सबसे पहले सबसे बड़ा जो सजेशन होता है वो यही होता है कि भैया यूपीएससी की तैयारी करनी है तो सबसे पहले एनसीईआरटी 6 से 12 तक पढ़ लो। और कोई भी बच्चा जो एनसीआर यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, आरएस की तैयारी कर रहा है, वो 100% एनसीईआरटी पढ़ेगा ही। और जो एनसीईआरटी नहीं पढ़ा है वो कभी यूपीएससी फाइट ही नहीं कर पाया।
तो ये जो एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं ना, इसको पढ़ने के बाद आपको कभी ऐसा फील नहीं होगा कि यार हमने पढ़ा लेकिन पेपर में क्वेश्चन नहीं आया। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपका आएगा, ठीक है। वो पाटन अलग स्थान है, पाटन वो अलग है। जो एनसीईआरटी में दिया गया है मनदीप, वो सारा यहाँ पर है। एनसीईआरटी के आधार पर ये क्लास बनी हुई है, आप चाहें तो चैप्टर निकाल के देख सकते हैं। हड़प्पा की कहानी की बात करते हैं तो लगभग 150 साल पहले जब पंजाब में पहली बार रेलवे लाइन बिछा रही थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया, जो ब्रिटिश सरकार थी, यानी अंग्रेज जब रेलवे लाइन का काम कर रहे थे पंजाब में, तो इस काम में जुड़े जो जुटे हुए इंजीनियर जो थे उनको अचानक हड़प्पा पूरा स्थल मिला जो कि आधुनिक पाकिस्तान में है। उन्होंने सोचा कि यह कोई ऐसा खंडर है जहां से अच्छी ईंटें मिलेगी। तो क्या कर रहे थे कि जब भी रेलवे लाइन बिछाई जाती है तो थोड़ी जगह को समतल किया जाता है, ऊंची नीची जगह होती है उनको समतल किया जाता है, कहीं पर खुदाई जाती है, कहीं पर मिट्टी डाली जाती है। तो पंजाब में जो है वो ये इंजीनियर काम कर रहे थे, मजदूर लोग लगे हुए थे, खोदा तो इनको ईंटें मिली। अरे वाह, अब देखो ठेकेदार होता है कोई रोड वगैरह का, और उसको अगर ईंट आट भाटा बूटा मिल जाए तो ठेकेदार सोचा वाह ये तो बहुत बढ़िया काम हो गयो, अपना पैसा बच जाएगा, अपने फायदो होगो, अपने फायदा होगा। और उन्होंने क्या किया, ज्यादा ध्यान नहीं दिया, उनको क्या लेना देना था, उनको पता भी नहीं था बेचारों का, वो तो साधारण मजदूर थे। उन्होंने सोचा ठीक है ईंट मिली है, काम में लगाओ, ईंटें बिछा दो। यहां यह सोचने सोचकर कि वे हड़प्पा के खंडरों से हजारों ईंट उखाड़ ले गए, जिससे उन्होंने रेलवे लाइन बिछाई। यानी हजारों ईंटें यहां से जो है, जो भी खंडर वगैरह थे तोड़ तोड़ के लेके कहां बिछा दी उन्होंने, रेलवे लाइन में बिछा दी। इससे कई इमारतें पूरी तरीके से नष्ट भी हो गई। इसके बाद लगभग 80 साल पहले, इसके बाद लगभग 80 साल पहले पुरातत्वविदों ने इस स्थल को ढूंढा, तब पता चला कि यह खंडहर उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। क्योंकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई, इसीलिए बाद में मिलने वाले इस तरह के सभी पुरास्थलों में जो इमारतें और चीजें मिली उन्हें हड़प्पा सभ्यता कहा गया। क्योंकि सबसे पहले जो ये खंडहर मिले थे, ये जो स्थान मिले थे, वो कहां से मिले थे? वो स्थान जो थे वो हड़प्पा सभ्यता से संबंधित थे। नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है विश्वास कि एनसीईआरटी से सिलेक्शन नहीं हो सकता। एनसीईआरटी से सिलेक्शन हो सकता है, आरबीएसई से सिलेक्शन हो सकता है, हंड्रेड परसेंट हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। एनसीईआरटी से बिल्कुल सिलेक्शन हो सकता है। कौन कह रहा है कि नहीं हो सकता?
इस स्थान का नाम क्या था? हड़प्पा था, तो इस सभ्यता का नाम भी क्या रख दिया गया? हड़प्पा रख दिया गया। क्या रख दिया गया? हड़प्पा रख दिया गया। इन शहरों का निर्माण लगभग 4700 साल पहले हुआ था। अगर एनसीईआरटी से सिलेक्शन नहीं हो सकता, अभी जब REET के अंदर आपत्तियां मांग रही थी तो मेरे पास कितने ही फोन आते थे, गुरुजी वो क्वेश्चन है गाइड में तो मिल गयो लेकिन गाइड और तो ऑथेंटिक कौन माने जा, बताओ कौन सी एनसीईआरटी और कौन सी आरबीएसई किताब में ढूंढा। मैंने बहुत सारे बच्चों को बताया भी थे, कई क्वेश्चन बताए थे, है ना। ऑथेंटिक जो डाटा है वो यही है। देखो एनसीईआरटी 6 से 12, ग्रेजुएशन के 3 साल की बुकें, ठीक है, एनसीईआरटी प्लस ग्रेजुएशन, ये ये पूरी बाकी जितनी भी गाइडें आ रही है ना आपकी, जो भी मार्केट में पुस्तकें हैं, उनका जो बेस है, उनका जो आधार है, वो यही पुस्तकें हैं। यही क्या है, पुस्तकें हैं जो उनका आधार है, है ना। सिंधु घाटी सभ्यता एक शहरी सभ्यता है जो सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व प्रारंभ हुई। सबसे पहले हड़प्पा की खोज की गई 1921 में, इसलिए इसका नाम हड़प्पा सभ्यता भी रखा गया। स्थल आधुनिक हड़प्पा पाकिस्तान के, आधुनिक पाकिस्तान के मांटगोमरी जिले में स्थित है। कौन से है? मांटगोमरी जिले में स्थित है यह हड़प्पा। और मोहनजोदड़ो की खुदाई राखलदास बनर्जी के द्वारा 1922 में की गई, जो कि सिंध के लरकाना जिले में जो है वो स्थित है। ये सारे लगभग जो स्थान है मुख्य मुख्य वो पाकिस्तान में जो है वो चले गए। इसके बाद देखिए ऊंचाई वाले जो भाग को पुरातात्विक विदों ने नगर दुर्ग का, यहां पर जो है दो तरीके की स्थिति मिली। एक तो ऊंचाई पर कुछ दुर्ग बने हुए थे और नीचे जो है वो नगर के रूप में बसे हुए थे। तो जो पुरातत्वविद थे उन्होंने कहा कि जो ऊंचाई वाले स्थान है वो नगर दुर्ग है और निचले हिस्से जो है वो क्या है, नगर है। यानी ऊंचे वाला भाग दुर्ग का भाग है जहां राजा महाराजा रहते थे और नीचे वाले आम लोगों के लिए नगर बसा हुआ था। दोनों हिस्सों की चार दीवारी पक्की ईंटों से बनाई गई थी, यानी दुर्ग की प्लस नगर की दोनों की ही क्या बनाई गई थी, चारों ओर बाउंड्री बनाई गई थी, परकोटा बनाया गया था। ठीक है, बिल्कुल पढ़ सकते हो सेकंड ग्रेड के लिए। कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई। मिसाल के तौर पर मोहनजोदड़ो से हमें खास तालाब बनाया हुआ मिला है, जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार कहा है। इस प्रकार के बड़े-बड़े स्नानागार है।
इसमें क्या कर दिया जाता था, पानी भर दिया जाता था और ये सीढ़ियां बनी हुई है, इन पे आके जो धार्मिक अनुष्ठान वगैरह होते थे, जी हाँ, आप पुष्कर में काती स्नान करा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि काती स्नान कब किया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कार्तिक माह में किया जाता है। तो इस तरीके के जो धार्मिक अनुष्ठान होते थे इनके लिए बड़े-बड़े स्नान घर बनाए गए थे, जिससे कि सामूहिक तौर पर बहुत सारे लोग एक साथ क्या कर सके, स्नान कर सके। ठीक है, इस तालाब को बनाने में ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया और इसमें पानी का रिसाव रोकने के लिए प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाई गई, चारकोल की परत चढ़ाई गई। ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, लेकिन मैंने सारी चीजें जो भी मोस्ट है उन सबको हाईलाइट कर रखा है, आप ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद देखिए कालीबंगा और लोथल जैसे अन्य नगरों में अग्निकुंड भी मिले हैं, जहां संभवतः यज्ञ किए जाते होंगे। और हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े-बड़े भंडार गृह भी प्राप्त हुए हैं। ये नगर आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब, सिंध प्रांत, भारत के गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब प्रांत में मिले हैं और इन सभी स्थलों से पुरातात्विक विदों को अनोखी वस्तुएं मिली हैं, जैसे कि मिट्टी के लाल बर्तन जिन पे काले रंग से चित्र बने हुए थे। क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, कैसे क्वेश्चन बनेंगे? क्वेश्चन बनेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता से, हड़प्पा सभ्यता से जो मिट्टी के घड़े प्राप्त हुए वो किस रंग के थे? पहला ऑप्शन लाल रंग के, दूसरे ऑप्शन काले रंग के, लाल काले रंग के, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखना, जो मिट्टी के बर्तन मिले वो लाल बर्तन थे और उनपे काले रंग के चित्र बने हुए थे। बर्तन तो कैसे थे? लाल रंग के, काले रंग के चित्र बने हुए थे, क्योंकि मिट्टी को जब आग में पकाया जाता है तो वो लाल हो जाती है। इसके बाद पत्थर के बाट मिले हैं, मोहरे मिली हैं, मनके मिले हैं, तांबे के उपकरण मिले हैं और पत्थर के लंबे ब्लेड भी प्राप्त हुए हैं। ये वो नदी है सिंधु नदी, ठीक है, ये वो नदी है सिंधु नदी। और ये आपका क्या है, मोहनजोदड़ो है, ये चहुदड़ो है, ये जो है वो गवेरीवाल है, ये सिंध, सिंधु या पाकिस्तान में इसे सिंध नदी भी कहते हैं। और यहां पर देखिएगा ये हड़प्पा है, ये क्या है, यहां पर हड़प्पा नगर है। ये इधर रावी नदी आ रही है, चेनाब, झेमल, राखीगढ़ी, ये राखीगढ़ी है जो कि प्रमुख स्थान है। ये अपना राजस्थान में कालीबंगा है। तो ये सिंधु घाटी सभ्यता इस तरीके से जो है वो नदी के रूप में, इस नदी के आसपास आप सब जानते हैं कि प्राचीन जितने भी नगर बसे हैं, प्राचीन जितने भी सभ्यताएं बसी है, वो सारी नदियों के किनारे ही तो बसी है। और आज भी जितने भी नगर बसते हैं, नई नई जो कॉलोनियां बनती है वो हमेशा रोड के पास बनती है, और रोड के पास जमीन महंगी होती है, और रोड से जैसे दूर जाएंगे जमीन सस्ती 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 होती जाएगी। ठीक है।
कौन सी बुक से पढ़ा रहे हैं? NCERT class six chapter number तीन पढ़ा रहे हैं। इसके बाद भवन, नाले और सड़कों की बात करते हैं तो देखिए, इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिल होते थे। घर के आंगन में चारों ओर कमरे बने हुए होते थे। अधिकांश घरों में एक अलग स्नानागार होता था, कुछ घरों में कुएं बने होते थे। ऐसे थे घर, जैसे इस तरीके से घर होते थे। ये बीच में आंगन हो गया, एक कमरा यहाँ, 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 एक कमरा यहाँ। ये क्या हो गया, घर का आंगन हो गया, ये दरवाजा हो गया, ये बाहर का कच्चा जगह हो गया, यहाँ पर स्नान घर और टॉयलेट बनाए जाते थे, ये घर का मुख्य द्वार हो गया। आज भी गांव में ऐसे ही घर है, शहरों में तो जम, जमीन है नहीं, शहरों में तो स्थान नहीं है, वरना शहर वाले भी बना लेते, लेकिन गांव में आज भी ऐसे ही घर होते हैं। तो अधिकांश जो घर थे वो इसी तरीके थे। इसके बाद देखिए, नगरों में ढके हुए नाले, आज भी भारत में बहुत सारे, बहुत सारे क्या ढकी हुई नालियां हमें बहुत कम जगह मिलती है, लेकिन सिंधु घाटी के जो नगर थे उनमें नालियां ढकी हुई थी, सावधानी से सीधी लाइन में नालियां बनाई जाती थी। नाली में हल्की ढलान होती थी ताकि पानी आसानी से बह सके। अक्सर घरों के लिए नालियों को सड़कों की नालियों से जोड़ा जाता था, जो बाद में बड़े नालों में मिल जाती थी। नालों से ढके होने के कारण इनमें जगह जगह जो है वो मैन होल बने होते थे। मैन होल, जैसे ये नाला है और यहां पर मैन होल बना दिया ताकि इसको साफ किया जा सके, जिनके जरिए इनकी देखभाल और सफाई की जाती थी। घर, नाले और सड़कों का निर्माण योजनाबद्ध तरीके से एक साथ किया जाता था। सोचिए, आज से हजारों वर्ष पहले सिंधु घाटी सभ्यता का विकास हुआ, तब तो कोई इंजीनियर नहीं होते थे, तब तो कोई बीटेक नहीं होता था, तब तो कोई डिप्लोमा नहीं होता था, लेकिन उस समय भी लोगों ने इतने बेहतरीन नगर बसाए कि आज भी उनकी जो है मिसाल दी जाती है। तो इसका अर्थ है कि भारतीय लोग जो है वो हमेशा से ही क्या रहे हैं, टेक्नोलॉजी में आगे रहे हैं। हालांकि टेक्नोलॉजी का रूप अलग-अलग समय अलग-अलग बदलता रहा है। इसके बाद देखिए, ये कुछ आपको सीढ़ियां बनाई दिखाई दे रही है ना, सीढ़ियां बनाई जा रही है यहां पर। इसके बाद देखिए, ये नालियों के रूप दिखाए गए हैं आपको। नगरीय जीवन कैसा था, शासक लोगों को भेजकर दूर दूर से धातु, शासक क्या करते थे, राजा लोगों को भेजते थे दूर दूर से धातु, बहुमूल्य पत्थर, अन्य उपयोगी चीजें मंगवाते थे। शायद शासक लोग खूबसूरत मनकों तथा सोने चांदी के बने आभूषण जैसी कीमती चीजों को अपने पास रखते होंगे। इन नगरों में लिपिक भी होते थे। लिपिक कौन होते हैं? एलडीसी को लिपिक कहते हैं ना आजकल। लिपिक होते हैं जो लेखे जोखे का काम रखते हैं।
जो मोहरों पर लिखते ही थे और शायद अन्य जियो, चीजों पर भी लिखते होंगे जो बच गई, बच नहीं पाई। इनके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहते थे जो अपने घरों या किसी उद्योग स्थल पर तरह तरह की चीजें बनाते होंगे। मिट्टी से बने कई खिलौने भी यहाँ से मिले हैं जिनसे बच्चे खेलते होंगे। अगर आपको इन सारे चैप्टर की पीडीएफ चाहिए वन लाइनर क्वेश्चन की, तो नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां पर हमने इसके वन लाइनर क्वेश्चन करवा रखे, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी जैसे ये चैप्टर पूरे हो जाएंगे तीन से लेकर सात तक, तो इन पांचों के पांचों चैप्टर के वन लाइनर क्वेश्चन फिर से हम आपको करवा देंगे। इसके बाद देखिए, ये देखिए कुछ आपको कुएं बने हुए दिखाई दे रहे हैं, नालियां बनी हुई दिखाई दे रही है। मोहनजोदड़ो की एक सड़क और उसके उसमें बना हुआ नाला, ये मोहनजोदड़ो की एक सड़क है और ये नाली बनी हुई है, ठीक है। हड़प्पा की एक मोहर दिखाई दे रही है, ये आपको हड़प्पा की मोहर दिखाई दे रही है। और ये कुछ खिलौने मिट्टी के यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं, वो वहां कुआं दिखाई दे रहा है। इसके बाद नगर और नए शिल्प की बात करते हैं। पुरातत्वविदों को जो चीजें वहां मिली उनमें अधिकतर जो है पत्थर, शंख, तांबे, कांसे, सोने और चांदी से बनी हुई थी। यहां मिली सबसे आकर्षक वस्तुओं में मनके और बाट और फलक है। ये देखिए, उस समय महिलाएं इस तरीके के गहने पहना करती थी, है ना। ये कुछ और सामान है जो कि यहां से प्राप्त हुआ है। इसके बाद चर्चा करते हैं तो हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की मोहर बनाते थे। इसे आयताकार मोहर पर सामान्यतः जानवरों के चित्र मिलते हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग की डिजाइन किया किए हुए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। ये देखो मोहर है यहाँ पर, यहाँ पर एक पशु की आकृति है, शायद ये बेल जो है वो लग रहा है, है ना, बेल की आकृति यहाँ पर दिखाई दे रही है और ऊपर कुछ लिखा हुआ है, लेकिन ये क्या लिखा हुआ है सोचिए कि आज से हजारों साल पहले ये बात लिखी गई थी। ये लिपि आज भी हमको नहीं आती है। हमारे जो आधुनिक जो विश्व के आधुनिक, आज हम 21वीं सदी में जी रहे हैं और पूरे विश्व में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो इनको पढ़ सके, ये लिपि किसी को नहीं आती है। तो सोचिए वो कितने एडवांस रहे होंगे लोग, इस लिपि को हम आज भी समझ नहीं पाए हैं। इसके बाद पत्थर के बाट, यहां पर ये पत्थर के बाट है, छोटे बड़े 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 चर्ट पत्थर से बनाए जाते थे। क्वेश्चन पूछा जा सकता है सिंधु घाटी सभ्यता में जो पत्थर के बाट बनते थे वो कौन से पत्थर से बनते थे? चर्ट पत्थर से बनते थे। ये कुछ मूर्तियां यहां पर मिली हुई है, देखो कितनी शानदार मूवी है, दाढ़ी जैसे आजकल आप रखते हो ना दाढ़ी की डिजाइन बना के, वैसे डिजाइन बनी हुई है। और इस पर एक कढ़ाईदार वस्त्र भी जो है वो ओढ़ा हुआ दिखाई दे रहा है। इसके बाद देखिए सात हजार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। आज से सात हजार वर्ष पहले मेहरगढ़ नामक स्थान पर क्या होती थी? कपास की खेती हुआ करती थी।
मोहनजोदड़ो से कपड़े के टुकड़े के अवशेष, चांदी के एक फूलदान के ढक्कन और कुछ अन्य तांबे की वस्तुओं से चिपके हुए मिले हैं। पक्की मिट्टी तथा फेल से बनी बनी तकलियाँ सूत, क्या है? तकलिया सूत कताई का संकेत भी देती है, यानी सूत काटने के कुछ ऐसे उपकरण हैं। इसके अलावा यहाँ फेंस फेंस क्या है? पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पर पाए जाते थे, लेकिन फेंस को कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता था। ये एक तरीके का जो है वो दो, यानी पत्थर और शंख को मिलाकर बनाया जाता था। बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण को गोंद में मिलाकर जो है वो वस्तुएँ बनाई जाती थी, इस तरीके की वस्तुएँ बनाई जाती थी। इसके बाद उन वस्तुओं पर एक चिकनी मिट्टी की परत चढ़ाई जाती थी। इस चिकनी पत्थर परत के रंग प्राय नीले और हल्के समुद्री होते थे। फैन फैंस से मन के चूड़ियाँ एंड बाले और छोटी बर्तन, छोटे छोटे बर्तन बनाए जाते थे। हड़प्पा के लोगों को कई चीजें वहीं मिलती थी, लेकिन तांबा, लोहा, सोना, चांदी और बहुमूल्य पत्थर वो दूर दूर से जो है वो लाया करते थे, यानी दूसरे स्थानों से वो खरीद कर लाए जाते थे। हड़प्पा सभ्यता को तांबा कहाँ से मिलता था? सिंधु घाटी सभ्यता को या हड़प्पा सभ्यता को तांबे की पूर्ति कहाँ से होती थी? तो राजस्थान के खेतड़ी की जो खान है, नीम का थाना, सॉरी नीम का थाना के अंदर जो है वो, नीम का थाना जो है यहाँ से जो है वो तांबे का जो है वो पूर्ति होता था। कौन सी सभ्यता है नीम का थाना में, बताओ कमेंट करके फट से। लोहा नहीं मिला है यहाँ से, लोहा नहीं मिला है, लोहा नहीं मिला है। थोड़ा पानी पीता है फिर आगे बढ़ते हैं। तीन दिन का ये टॉपिक है, तीन दिन में आपके लगभग दो यूनिट जो है वो पूरे हो जाएँगे और फिर इनके वन लाइनर क्वेश्चन करवा देंगे और इनसे बाहर क्वेश्चन आने की संभावना नहीं है, यहीं से क्वेश्चन आएँगे बिल्कुल। और फिर वन लाइनर क्वेश्चन के बाद आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करवाएँगे तो कोई बाहर का क्वेश्चन बचा है तो वो भी कवर हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्या आता है। ये देखो यहाँ से एक इस तरीके का खिलौना प्राप्त हुआ है, ये कुछ और मोहरे प्राप्त हुई। हड़प्पा के लोग तांबे का आयात संभवतः आज के राजस्थान से करते थे। यहाँ तक कि पश्चिमी एशिया देश ओमान से भी तांबा आयात किया जाता था। कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ मिलाई जाने वाली धातु टिन थी। ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कांसा किससे बनाते थे? तांबा प्लस टिन को मिलाकर क्या बनाते थे? कांसा बनाते थे।
और आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से टीन का जो है आयात किया जाता था। सोने का आयात आधुनिक कर्नाटक और बहुमूल्य पत्थरों का आयात जो है वो गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। ठीक है, इन इन क्षेत्रों से इन इन चीजों का जो है, हाँ गणेश्वर सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता जो है ये सभ्यता से हमें तांबे के बहुत सारे अवशेष मिले हैं और तांबे का प्रमुख केंद्र था ये गणेश्वर सभ्यता। इसके बाद देखिए, नगर और नगरों में रहने वाले लोगों के लिए भोजन, इसके बाद का कल पढ़ेंगे, कल थोड़ी सी लंबी क्लास करेंगे और कल पढ़ेंगे, आज थोड़ा सा ऐसे सही सा नहीं लग रहा है। ठीक है, कल दो चैप्टर पूरे कर देंगे, अपने को पांच चैप्टर पढ़ने हैं। और जैसे ही पांच, अब आपका ज्यादा सिलेबस रहा नहीं है, मैं एक बार आपको थोड़ा सा बता देता हूं, हालांकि आज तो सेशन आधे घंटे का ही हो पाया है, लेकिन अपना कित आपका सिलेबस जो है वो ऑलमोस्ट सिलेबस जो है वो डन हो गया है। ऑलमोस्ट सिलेबस, ऑलमोस्ट का अर्थ क्या होता है? लगभग सिलेबस हो गया है। अब क्या बचा है आपका इसके अंदर SST में, मैं आपको थोड़ा सा चर्चा कर लेता हूं। आपके पास अगर सिलेबस है तो निकाल लीजिए और इसी महीने के एंड में आपका हो जाएगा पूरा कंप्लीट सिलेबस। ठीक है, आपकी क्या बची है? ज्योग्राफी के अंदर महासागर बचा है, ज्वार भाटा, धाराएं और जल वितरण बचा है, वायुमंडल संगठन, पृथ्वी की गति वाला टॉपिक बचा है, राष्ट्रीय आंदोलन हो गए, दिल्ली सल्तनत बची है। तो देखो आपकी प्राचीन भारत की सभ्यता और संस्कृति, सिंधु सभ्यता, वैदिक संस्कृति, बौद्ध जैन धर्म, मौर्य साम्राज्य और दिल्ली मौर्य साम्राज्य तक, यानी ये दो यूनिट जो है ऊपर वाली, ये ये जो पांच चैप्टर करेंगे, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ये दो यूनिट हो जाएगी। इसके बाद तीन चैप्टर हमें करने हैं Class-8 के, है ना, जिसमें दिल्ली सल्तनत हो जाएगा आपका, और मुगल साम्राज्य में राजपूत राज्यों के संबंध हो जाएंगे, और मुगल कालीन प्रशासनिक व्यवस्था हो जाएगी, पृथ्वीराज चौहान अलग से पढ़ लेंगे। ठीक है, तो इतिहास का पार्ट आपका आज तारीख हुई है ग्यारह और पांच छह, छह दिन बाद हो जाएगा, यानी लगभग अठारह तारीख तक आपका इतिहास कंप्लीट हो जाएगा SST का। इसके बाद आपका बचेगा पृथ्वी की गति, वायुमंडल और महासागर, तीन यूनिट बचेगी, तो अठारह तारीख तक ये हो जाएगा। तो मान के चलिए कि ऑलमोस्ट छब्बीस, पच्चीस या छब्बीस तारीख तक आपका SST का कंप्लीट सिलेबस डन हो जाएगा। इसके बाद शिक्षण विधियां शुरू कर देंगे और फिर अगले महीने से topic wise one liner sorry multiple choice question. अब तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं।
अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा, वो सारे क्वेश्चन आपको करवा दिए जाएंगे, टॉपिक वाइज क्वेश्चन करवा दिए जाएंगे। और अपन बिल्कुल सिलेबस के अनुसार कर रहे हैं। दीपावली की एक, एक दिन की छुट्टी रखेंगे, बाकी ज्यादा छुट्टी रखेंगे नहीं। और अगर एक दिन की ज्यादा छुट्टी रख लेंगे तो भी कोई फर्क पड़ना नहीं है, अपने पास अच्छा खासा समय है। इसके बाद खूब सारी रिवीजन भी कर देंगे। पीडीएफ जो जो डाटा प्रिंट किया हुआ है उन सबकी प्रिंट वाली पीडीएफ मिलेगी, बाकी सारी की सारी पीडीएफ टेलीग्राम पे आपको मिलेगी ही। लेकिन आपसे निवेदन है कि पीडीएफ डाउनलोड करके उसकी प्रिंट निकालने की जगह आप हाथ से लिखना, क्योंकि वो सबसे ज्यादा कारगर आपके लिए होगा। तो अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. मिलते हैं एक और नए सेशन में कल सुबह 10 बजे, जहां हम मारवाड़ का इतिहास पढ़ेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहे, हंसते रहे, मुस्कुराते रहे और कुछ बेहतर करने के लिए सोचते रहें। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।